ये बताओ भैया, क्या आज नोबेल पुरस्कार से प्रश्न पूछे गए थे? बिल्कुल प्रश्न पूछे गए थे। और एक जो प्रश्न पूछा गया था अमर्त्य सेन के नाम पे शायद वो क्वेश्चन पूछा गया था, वो सारे के सारे क्वेश्चन, क्योंकि हमें कोई भी क्वेश्चन तो छोड़ना है नहीं, तो हमने कहा नोबेल पुरस्कार को क्यों छोड़ा जाए, तो 2020 का पूरा नोबेल पुरस्कार रटा के जाएंगे और ध्यान से समझना क्या क्या क्वेश्चन है, वो बिल्कुल ध्यान से समझते हैं क्या कहता है। अरे रेडी है जनता? चलो भाई आ जाओ जरा समझते हैं नोबेल पुरस्कार। सबसे पहले आते हैं भैया, नोबेल पुरस्कार दिया तो जाता है, लेकिन किसकी याद में दिया जाता है, कौन बता पाएगा? अरे जल्दी से बता दो भाई, क्या कहता क्वेश्चन, क्या वजह, जल्दी से बता दो। बहुत बढ़िया, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही सा क्वेश्चन है। तो याद रखिएगा नोबेल पुरस्कार हर साल दिया जाता है और भैया किन की याद में दिया जाता है? तो अल्फ्रेड नोबेल के याद में दिया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी इधर राइट आंसर ऑफ क्वेश्चन। क्या सभी बच्चों की बात में समझ में आ गई? अब अल्फ्रेड नोबेल को भाई नोबेल पुरस्कार तो दिया जाता था, उनके याद में तो दिया जाता है, ये बात तो बिल्कुल सही है, लेकिन ये बताओ कि 2020 का जो नोबेल पुरस्कार मिला है शांति वाला, वो किसको मिला है? हाँ आसान सा क्वेश्चन है। 2020 का जो नोबेल पुरस्कार मिला है शांति वाला, वो किसको मिला है? बहुत बढ़िया, तो जो 20 का नोबेल पुरस्कार मिला है वो मिला है डब्ल्यू ई एफ पी को। डब्ल्यू एफ पी मतलब होता है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। अब देखो डब्ल्यू एफ पी का भी आपसे पूरा पूरा फुल फॉर्म पूछा सकता है, तो परेशान ना हो, अभी हम आगे सब कवर करेंगे, ठीक है, खाली देखते चलो। तो डब्ल्यू एफ पी को क्या मिलता है? 2020 का नोबेल पुरस्कार मिला था शांति वाला, जिसका नाम है world food programme is the right answer of the question. बिल्कुल सही आंसर होगा गाइस। लोग नेक्स्ट पे चलते हैं, देखते क्या कहता है। यार जरा ये बता दो, अर्थशास्त्र वाला मामला किसको मिला है 2020 का, यानी आपका इकोनॉमिक में किसको मिला है 2020 का जो नोबेल पुरस्कार है वो इकोनॉमिक्स में किसको मिला है? एकदम आसान क्वेश्चन, एकदम इजी क्वेश्चन, जरा जल्दी से बता दो। हाँ बहुत शानदार भाई, तहलका मचा के रख दियो पूरा। तो इकोनॉमिक्स की बात करेंगे तो दो व्यक्तियों को मिला है, एक तो भैया पॉल साहब को मिला है और एक रॉबर्ट साहब को मिला है। मतलब बोले तो मिलविल, क्या बोलेंगे भैया इकोनॉमिक्स में? मिलविल को मिला है, क्योंकि वो कह देगा पॉल रॉबर्ट तो आप वही लगा लोगे, तो पॉल वगैरह नहीं याद रखना क्योंकि पॉल बहुत सिंपल सा नाम है, रॉबर्ट तो बहुत सिंपल सा नाम है। क्या याद रखना है? मिलविल। भैया जरा जल्दी से बोलो क्या याद रखना है? मिलविल याद रखना है। तो मिलविल क्या हो गया आपका? इकोनॉमिक्स हो गया। भाई चाहते हो ना कि आपको पैसा वैसा मिले, बोले चाहते हो कि नहीं चाहते हो? तो अगर पैसा मिले बोले तो मिलविल क्या हो गए? इकोनॉमिक्स के हो गए। सिंपल सी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, देखते हैं क्या कहता है भैया। अब जरा समझ लेते हैं आखिर इन्हें काहे मिल गया, ये भी तो बात है, इकोनॉमिक्स में मिला तो क्यों मिला, जरा समझते हैं। तो भैया याद रखना मिलविल साहब को जो है पुरस्कार मिला है ड्यू टू इस रीजन की वजह से, इन्होंने नीलामी सिद्धांत बोले तो ऑक्शन थ्योरी पे कुछ खोज वगैरह करी हुई थी, इसी वजह से इन्हें यह पुरस्कार मिला हुआ है और जो है इन्हें 10 मिलियन अमेरिकी डॉलर जो है इसके लिए दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे गाइज आगे बढ़ते हैं, देखते क्या कहता है। इकोनॉमिक्स का बात क्लियर है तो फिजिक्स की बात जरा जल्दी से बता दो कि 2020 का जो फिजिक्स वाला मामला निपटाया गया वो किसके साथ निपटाया गया है? नहीं दिख रहा तो थोड़ा सा मोबाइल की क्वालिटी बढ़ाओ, बिल्कुल आराम से दिख जाएगा, परेशान ना हो, सिर्फ मोबाइल की क्वालिटी बढ़ा दो दिख जाएगा। तो भाई याद रखना 2020 का जो फिजिक्स वाला वो भी सबको दिया है। कौन कौन सा? पेन, गेन और गेज, जरा एक बार साथ में बोलते चलना। कौन कौन है भैया?
पेन, गेन और गेज, एक बार जरा साथ में समझा, ये कौन है भाई? ये फिजिक्स वाले हैं, है ना। और फिजिक्स में आपको पता ही है भाई कि पेन वगैरह जो यूज होता है ये वो वगैरह वगैरह करके उछालते हैं तो पेन उछलता है, आपको पता है स्थिति ऊर्जा, ये ऊर्जा, वो ऊर्जा वगैरह वगैरह बहुत सारी है। तो क्या बोलोगे फिजिक्स के लिए? पेन, गेन और गेज, ये किनको है भाई? फिजिक्स के लिए है। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, बिल्कुल ईजी सा क्वेश्चन है भाई। बोलो आसान है कि नहीं आसान है? आसान है ना। तो अपन लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते देखते हैं। अब इनको मिला तो कहाँ मिला जरा ये भी देख लेते हैं, है ना, ये भी तो बात जरूरी है। तो क्योंकि ब्लैक होल को इन्होंने समझाया था, आगे और भी कई सारी इसमें बात करी थी, इसी वजह से इन तीनों व्यक्तियों को क्या मिला है? फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार मिला है। कोई परेशानी? नेक्स्ट पे आते देखते क्या कहता है। इकोनॉमिक्स देख लिया 2020 का, फिजिक्स देख लिया, अब आ जाते हैं लिटरेचर के बारे में। बोले तो भैया साहित्य के बारे में आ जाते हैं, और साहित्य का किसे मिला है? हाँ जरा जल्दी से बता दो, साहित्य का किसे मिला है? बिल्कुल बिल्कुल, बहुत तगड़ा, बहुत आसान था, बहुत आसान था। देखते हैं कैसे भाई। अरे भैया ये तो जरा, ये तो देखो, पेन, गेन और गेज, ये तो फिजिक्स वाले मामले हैं, है कि नहीं है? तो साहित्य के लिए कौन बचा? सिर्फ एक व्यक्ति बचा जिसका नाम है लुइस ग्लूक। क्या नाम हो गया? Louis Gluck. Is the right answer of the question, option number है यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब देखो सी कह रहे हैं, मतलब दिखाई नहीं दिया क्या आप लोग को कि अभी पिछले वाले में आ चुके हैं? तो क्या बचा? ए बच गया। तो ए क्या हो गया आपके? लिटरेचर के हो गए, बोले तो साहित्य के हो गए। क्या कोई दिक्कत? लुइस किसके हो गए? साहित्य के हो गए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, बिल्कुल सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट पे आते हैं, इनको किस लिए मिला साहित्य में? क्योंकि बेमिसाल काव्यात्मक जो है उनके आवाज के लिए इनको ये सम्मान दिया गया है। और ये कहाँ के रहने वाले हैं? ये अमेरिका की यूएसए के रहने वाले हैं, है ना। एकदम आसान क्वेश्चन था, एकदम इजी सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट पे आते हैं, कह रहे हैं ग्लू लगा के बुक चिपकाओ। अगले पे आते हैं, भैया हमने फिजिक्स देख लिया, इकोनॉमिक्स देख लिया, लिटरेचर देख लिया, अब आ जाओ केमिस्ट्री के बारे में। भैया ये बताओ केमिस्ट्री का पुरस्कार किसे मिला है? बताओ केमिस्ट्री का पुरस्कार किसे मिला है? हैं बताओ भाई, केमिस्ट्री का पुरस्कार किसे मिला? आराम से, सिंपल सी बात है, किसे मिला? दोनों व्यक्तियों को मिला है, है ना। तो एक आपके डायन हो गई और एक हो गया साल लिए। इधर राइट आंसर ऑफ the question. तो आपको डायन ने पकड़ लिया, डायन ने साल लिया, बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी। तो एक साल लिए, एक डायना, ऑप्शन नंबर दोनों भाई याद रखना, डायना एंड सालिए, है ना। जो भी नाम होगा इनका, डेडना डायना जो भी कह पाओ, तो वो आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका ये दोनों व्यक्ति बिल्कुल सही आंसर हो गया। नेक्स्ट पे आते हैं, तो भाई देखो याद रखना कि इनको क्यों मिला, क्योंकि इन्हें जीनोम एडिटिंग की एक पद्धति विकसित करी थी। और ये कहाँ के रहने वाले लोग हैं? ये रहने वाले लोग हैं फ्रांस के, ठीक है। ये दोनों वैज्ञानिक कहाँ के हैं? फ्रांस के रहने वाले। और ये दूसरे व्यक्ति जो है, जो आपका डाइन वगैरह है, ये कहाँ के? अमेरिका के रहने वाली हैं, ठीक है। क्लियर है भैया, पक्का है? डायन, डायन कह रहे हैं डायन ने साल लिया, तो भाई केमिस्ट्री का मामला यहाँ पे कहाँ पे आ गया है? अगर डायन ने साल लिया तो केमिस्ट्री का मामला कैसे आ गया? अच्छा ये कहना चाह रहे हो क्या कि उसने साल ओढ़ा तो केमिस्ट्री में रिएक्शन ऑक्शन की वजह से उसे गर्मी लगने लगी है? ऐसा नहीं ना कहना चाह रहे हो? तो नेक्स्ट पे आ जाते जरा देखते हैं। केमिस्ट्री भी क्लियर हो गया, अगले पे आ जाते हैं मेडिसिन के बारे में बात कर लेते हैं। बोले तो भैया मेडिसिन वाला मामला किसके साथ है, जरा जल्दी से बता देना।
हाँ, मेडिसिन वाला मामला किसके साथ है? बहुत बढ़िया, मेडिसिन वाला मामला किसके साथ है? बहुत आसान सा क्वेश्चन, एकदम इजी सा क्वेश्चन, जरा समझते हैं मेडिसिन वाला मामला। तो सबके सभी तो है भाई, कौन कौन से? अल्टर राइस हाक्टन, है ना, ये मत याद रखना चार्ल्स हो गया, माइकल हो गया, ये सब तो सभी के नाम में लग जाते हैं। चार्ल्स तो भाई एक करोड़ लोगों के नाम में चार्ल्स ही लगे हुए, माइकल भी सबके नाम पे लगे लगे हुए, माइकल सुमाकर हो गया, है ना, और भी कई सारे लोग हैं, तो ये मत याद रखना, ऐसा याद रखो जो ना लगा रहता हो। तो अल्टराइस हाक्टन, है ना, अल्टराइस हाक्टन, ये क्या हो गए? केमिस्ट्री आपके मेडिसिन वाले हो गए। अल्टराइस हॉक्टन ये क्या हो गए? मेडिसिन वाले हो गए, ठीक है, सिंपल से क्वेश्चन है। अब इन्होंने कहा भैया इनको मिल गया, इसी वजह से मिला क्योंकि हेपेटाइटिस वाला मामला था। Arthur Houghton is the right answer of the question, है ना, अल्टराइस हाक्टन बिल्कुल सही आंसर हो गया। अगले पे आते हैं, ये बताओ भाई अल्फ्रेड नोबेल के नाम से नोबेल पुरस्कार तो चलो दे दिया गया, हमने कहा भाई चलो बात ये भी सही है, लेकिन ये रहने वाले किस देश के थे जरा जल्दी से बताओ। देखो लाइक का बटन दब रहा है क्या सभी से, तो जरा एक बार दबा के देखो, अगर दब जाए तो ठीक है भाई, अगर भाई देखो हाथों में मेहंदी वगैरह लगी हो तो फिर कोई बात ही नहीं है, है ना, अगर नहीं दब रहा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, एक बार दबा के कम से कम देख लो कि दबता है कि नहीं दबता वहां पे। तो आपसे क्या पूछा गया कि अल्फ्रेड नोबेल कौन से देश के रहने वाले थे? एकदम आसान से क्वेश्चन याद रखिएगा, स्वीडन के रहने वाले थे। कहाँ के? स्वीडन बोले तो option number D the right answer of question बिल्कुल सही। नेक्स्ट पे आ जाते भैया, नोबेल पुरस्कार दिया तो जाता हर साल है, लेकिन कुल मिला के कितने क्षेत्रों में दिया जाता है, कौन बच्चा बता पाएगा? हाँ एकदम आसान सा क्वेश्चन है, दब गया, चलो फिर तो ठीक है। नोबेल पुरस्कार कुल मिलाकर कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? तो याद रखिएगा मात्र छह क्षेत्रों में। हमने सब डिस्कस कर लिया, physics, chemistry, medicine, economics, literature वगैरह वगैरह सब डिस्कस कर लिया। तो कुल मिलाकर कितने फील्ड है? छह फील्ड है। नेक्स्ट पे आ जाओ भैया, और यह कौन कौन से छह फील्ड है चलो वो भी डिस्कस कर लेते हैं। क्या मेडिसिन वाला मामला याद हो गया सभी को? अभी रिवीजन करा देंगे या फिर रिवीजन कर लेना आप लोग वीडियो से। फिर हो गए फिजिक्स, फिर हो गए केमिस्ट्री, फिर हो गए शांति वाले, फिर इकोनॉमिक्स हो गए, फिर लिटरेचर हो गए। सबका सब बात क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? तो लिटरेचर वाले मामले पता चल गए, इकोनॉमिक्स वाले मामले, इकोनॉमिक्स में मतलब धन मिल गया कि नहीं मिल गया, तो मिल will is the right answer of this question. शांति वाला डब्ल्यू एफ पी सबको पता चल गया, केमिस्ट्री वाला सबको पता चल गया, भौतिक पता चल गया और चिकित्सा पता चल गया। तो ये छह, छह आपके सिक्स जो है वो कुल मिला के फील्ड होते हैं, याद कर लेना, रट लेना भैया इनको कौन कौन से होते हैं। नेक्स्ट पे आ जाओ भैया, अल्फ्रेड नोबेल ने किस चीज की खोज करी थी भाई, ये जरा बता दो। इनके नाम पे ही नोबेल दिया जा रहा, तो आप जल्दी से बताओ किस चीज की खोज करी थी। हाँ बिल्कुल, बहुत सही भाई, बहुत से बेटा है, मजा आ रहा है। तो अल्फ्रेड नोबेल ने किस चीज की खोज करी थी? आसान से क्वेश्चन है, डायनामाइट की खोज करी थी। इसी वजह से क्या होता है, इनको याद किया जाता है और भी कई सारी चीजें हैं, तो इसकी वजह से क्या नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, मनाया जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, पहली बार नोबेल पुरस्कार जो है वो कब दिया गया था, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया। फर्स्ट टाइम नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? एक बहुत ही ज्यादा आसान क्वेश्चन, एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, जो आज के सेकंड शिफ्ट के पेपर में भी यही क्वेश्चन आया था कि पहली बार नोबेल पुरस्कार जो है वो कब दिया गया था।
बहुत आसान सा क्वेश्चन है। तो पहली बार जो नोबेल पुरस्कार है सन 1901 ईस्वी में दिया गया था, लेकिन ये बात है 10 दिसंबर सन 1901 ईस्वी की, जब पहली बार नोबेल पुरस्कार दिया गया था। क्या आप जनता इस क्वेश्चन को गलत कर पाएगी? अरे हाँ या ना? नहीं ना? तो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, देखते हैं क्या कहता है। लेकिन आपसे जो क्वेश्चन पूछा था वो ये पूछा था कि इकोनॉमिक्स में पहली बार कब दिया गया था नोबेल पुरस्कार। तो चलो भाई सन 1901 ईस्वी से दिया जा रहा है 10 दिसंबर से, लेकिन इकोनॉमिक्स में सबसे पहली बार कब दिया गया था? हाँ बहुत आसान सा क्वेश्चन है। तो 1901 में हुआ क्या कि नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हो गई और नोबेल पुरस्कार दिया जाने लगा। लेकिन इकोनॉमिक्स की बात करेंगे तो इकोनॉमिक्स में दिया गया था कुल मिला के सड़सठ सालों के बाद, यानी सन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में इकोनॉमिक्स में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। एकदम आसान क्वेश्चन, एकदम इजी सा क्वेश्चन है। अरे पक्का है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं, अगला क्वेश्चन आता है। अच्छा एक बच्चा कह रहा है सर जी अगर मान लीजिए आपने लिखा अब इससे बाहर कुछ नहीं, जो आने वाले हैं आगे, कह रहा है सर जी अगर इससे बाहर आ गए तो, बिल्कुल सही बात किया भाई बालक ने, बहुत अच्छा बात बात किया है। क्लैपिंग होगी अभी आपके लिए, बिल्कुल आराम से क्लैपिंग होगी, don't worry, ठीक है। अब हम क्वेश्चन पे आ जाते हैं, समझते हैं क्या कहता है। अच्छा पॉइंट है ना, पॉइंट टू बी नोटेड। आते हैं क्वेश्चन, समझते हैं क्या कहता है भाई, ध्यान से समझते हैं क्या कहता है भाई। भौतिक और केमिस्ट्री वाला यानी फिजिक्स और केमिस्ट्री वाला जो नोबेल पुरस्कार है, यहाँ पर नोबेल पुरस्कार कर लेना, ये कौन सा इंस्टीट्यूट दिया है इस बार, बताइए भाई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, है ना। तो क्या कहता है फिजिक्स एंड केमिस्ट्री वाला, देखो ध्यान से समझना। तो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री अगर आपसे पूछा जाएगा नोबेल पुरस्कार तो किसने दिया? Royal Swedish Academy of Sciences. Sciences की बात हो रही है तो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री किसने दिया? Royal Swedish Academy of Sciences. ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्या हो गया, Royal Swedish Academy of Sciences, इन्हें फिजिक्स और केमिस्ट्री वाला पुरस्कार इन्होंने दिया था। अच्छा ये बताओ मेडिसिन वाला किसने दिया है? फिजिक्स वाला तो साइंसेज हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, सबको समझ में आ गया। मेडिसिन की बात करेगा तो करोलिंस्का इंस्टीट्यूट बोले तो ऑप्शन नंबर आपका यहां पे क्या सही हो जाएगा, B is the right answer of the question, Karolinska हो जाएगा। तो भाई दोनों बात समझना। ये बताओ Royal Academy Swedish of Sciences ये कौन सा अवार्ड देते हैं, कौन से वाले चीज में दिए हैं? तो याद रखिएगा ये फिजिक्स एंड केमिस्ट्री दे दिए थे। क्लियर है गाइज? अच्छा ठीक है। करोलिंस्का पूछा जाएगा तो ये किस में दिए हैं? ये मेडिसिन में दिए हैं। कोई परेशानी भैया लोग को नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, सबको समझ आ गया। नेक्स्ट पे आ जाते हैं, जरा देखते हैं साहित्य वाला कहां पे मिला है, बताओ भाई साहित्य वाला कहां मिला है? हाँ बहुत आसान था। तो बचा कौन? एक ही व्यक्ति बचा, स्वीडिश एकेडमी वाले बचे, और यही क्या हो गया, साहित्य वाला हो गया, यानी लिटरेचर का हो गया। मतलब एक बार फिर से रिवीजन मारते हैं, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री वाले क्या हो गए, क्योंकि यहाँ पे आपका साइंस वगैरह, साइंस वगैरह आ गए तो यही लोग हो गए। फिर हमने पूछा जरा ये बताओ तो भैया मेडिसिन वाले क्या हो गए, तो आपने कहा सर जी करोलिंस्का हो गया, कहा कोई दिक्कत नहीं। फिर हमने कहा जरा ये बताओ तो भैया लिटरेचर वाले कौन हो गए, तो आपने कहा सर जी स्वीडिश एकेडमी हो गया, हमने कहा कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट पे आ जाते जरा देखते हैं।
शांति वाला कौन दिया भैया, जरा जल्दी से बताओ। शांति का जो नोबेल पुरस्कार है वो किसके द्वारा प्रदान, नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान किया है? बहुत बढ़िया, बहुत आसान था। तो शांति वाला जो नोबेल पुरस्कार है सबको पता होना चाहिए। तो नॉर्वे की संसद के द्वारा चुने गए पाँच लोगों की सदस्य होती है जो ये तय करते हैं कि इस बार सबसे ज्यादा शांति कहाँ के लोगों ने रखी, कौन से व्यक्ति सबसे ज्यादा शांति रखा, अच्छे तरीके से अपना काम धाम किया और देश में योग, उस, उस देश के योगदान दिया हो, जो भी किया हो वगैरह वगैरह। तो शांति के लिए क्या हो गया, बिल्कुल सही आंसर। तो नॉर्वे की संसद थी, तो आपके यहाँ पे कुल मिला के पांच लोग के सदस्य थे, इन्होंने ये काम किया है। इकोनॉमिक्स वाला कौन देता है? आसान सा क्वेश्चन है। देखो ये सब बहुत तगड़े क्वेश्चन है, जब पेपर में ये सब क्वेश्चन आएगा तो भाई याद रखिएगा। इकोनॉमिक्स वाला कौन देता है? आपका यही स्वीडिश वाले देते हैं। तो ये फिजिक्स भी देते हैं, ये केमिस्ट्री भी देते हैं और ये इकोनॉमिक्स भी देते हैं, ठीक है। तीनों बात याद रखिएगा। कौन कौन देता है भाई? तो आपका Royal Swedish Academy of Science, ये फिजिक्स भी देते हैं, ये केमिस्ट्री भी देते हैं और ये आपका इकोनॉमिक्स भी देते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट पे आते हैं। अच्छा, डब्ल्यू एफ पी को तो शांति वाला पुरस्कार मिला ना, नोबेल वाला, जो कि 2020 वाला पुरस्कार है। इसका फुल फॉर्म क्या है? पेपर में जरूर पूछा सकता है, है ना। हाँ, तो भैया इसका फुल फॉर्म क्या है याद रखिएगा, इसका फुल फॉर्म है डब्ल्यू एफ पी, मतलब कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। क्या नाम है? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, यानी option number A is the right answer of question. बिल्कुल आराम से हो गया, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट पे आ जाते हैं। डब्ल्यू एफ पी को शांति का नोबेल पुरस्कार मिला, यहां पे एफ पी कर लीजिएगा, ठीक है, एफ पी कर लीजिएगा। तो भैया इसको जो है मिला, ये स्थापना कब हुई थी डब्ल्यू एफ पी की, यानी कि फूड प्रोग्राम वाले मामले की स्थापना कब हुई थी? बहुत शानदार से क्वेश्चन। हाँ, स्थापना के बारे में याद रखिएगा तो सन उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में इनकी स्थापना हो गई थी। कब? उन्नीस सौ इकसठ में। अच्छा यार ये बताओ नोबेल पुरस्कार शुरू कब से हुआ था? कौन बच्चा बता पाएगा? अगर नोबेल पुरस्कार शुरू कब से हुआ था? उन्नीस सौ एक ईस्वी में हुआ था, है ना। अच्छा ये बताओ इकोनॉमिक्स वाला मामला कब से दिया जा रहा है? तो सड़सठ साल बाद के बाद दिया जा रहा है, यानी उन्नीस सौ अड़सठ में दिया जा रहा है। क्या दोनों बात बिल्कुल क्लियर है? बहुत तगड़ा। अगले अगले क्वेश्चन पे आते देखते हैं क्या कहता है। डब्ल्यू एफ पी को जो है वो शांति का नोबेल पुरस्कार दिया तो गया, लेकिन मुख्यालय कहाँ है इनका? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत आसान था। तो डब्ल्यू एफ पी का जो मुख्यालय वो याद रखिएगा रोम में है, यानी इटली में है, यानी ऑप्शन नंबर आपका B the right answer of question, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो डब्ल्यू एफ पी के बारे में हर तरीके के एफ पी आपने कर ली कि नहीं कर ली, कंप्लीट है। चाहे फुल फॉर्म पूछा जाए, आपसे पूछा जाए मुख्यालय कहाँ पे, पूछा जाए भैया कब ये स्टार्ट हुए थे, हर तरीके के आपने इसमें कंप्लीट जानकारियां प्राप्त कर ली, कोई दिक्कत अब कोई परेशानी नहीं आने वाली। लो एक और क्वेश्चन भैया, कहेंगे सर जी क्या बताएं, डब्ल्यू एफ पी वाले परेशानी का इससे अच्छा किसी व्यक्ति को दे दिए होते तो हमें वो भी ना याद करना पड़ता। क्या हो गया भैया यहाँ पे? इसके अध्यक्ष का क्या नाम है डब्ल्यू एफ पी के? सबको पता होना चाहिए डब्ल्यू एफ पी के अध्यक्ष कौन है? डेविड बेसले। किसके? डेविड बेसले, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। बेसले साहब is the right answer of question, David Beasley. जरा एक बार ध्यान से पढ़ो, गलती ना करो। क्या डब्ल्यू एफ पी के अध्यक्ष कौन है? डेविड बेसले साहब। कौन है भैया? बेसले साहब। जरा मन में एक बार रिवीजन मारो, गलती ना हो एकदम। कह रहे हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, हे भगवान। चलो आते हैं, ये किसकी पेरेंट कंपनी है भाई? नोबेल पुरस्कार मिला तो तगड़ी कंपनी होगी कि नहीं होगी? तो यूएन की पेरेंट कंपनी जो डब्ल्यू एफ पी की जो पेरेंट कंपनी है कि इसकी पेरेंट कंपनी कौन सी? तो यूएन है, है ना। तो यूएन है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अरे पक्का है सबको, कोई दिक्कत कोई परेशानी? नेक्स्ट पे आ जाओ।
देखो हुआ क्या, नोबेल पुरस्कार तो आपको पता पूरे वर्ल्ड में छह क्षेत्रों में दिया जा रहा है, लेकिन भारत में वाले जो नोबेल पुरस्कार होते हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, वहां से भी क्वेश्चन बहुत उठता है। और जो भारत में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए थे वो भी क्वेश्चन इस बार से पढ़ते हैं, क्या कहता है जरा समझते हैं। सबसे पहले नोबेल पुरस्कार जीतने वाले भारतीय कौन थे, याद रखिएगा भारतीय नागरिकता जिनके पास थी, जो सबसे पहले थे वो कौन थे। साहित्य में पूछा जाएगा तो भैया टैगोर साहब का नाम हमेशा याद रखिएगा, रविन्द्रनाथ टैगोर साहब साहित्य के हो गए। अरे कोई दिक्कत है कि नहीं दिक्कत है। फिजिक्स में पूछा जाएगा तो सीवी रमन साहब सन 1930 ईस्वी में हो गए, फिजिक्स में मिला था, और यही फिजिक्स वाला क्वेश्चन तो आइसोलेटेड में पूछा गया था। अरे हाँ या ना। शांति का पूछा जाएगा सबसे पहले मदर टेरेसा साहब को मिला था सन 1979 में मदर टेरेसा को शांति का मिला था। और उसके बाद सत्यार्थी साहब को मिला था सन आपको पता 2014 में कैलाश कैलाश सत्यार्थी को मिला था नोबेल पुरस्कार शांति का। अर्थशास्त्र एक इकोनॉमिक्स में पूछा जाएगा तो एक ही नाम जिंदगी भर हमेशा याद ही रखना, कौन सा, अमर्त्य सेन। और आज ही अमर्त्य सेन के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था कि अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार कब मिला, तो सन उन्नीस सौ अंठानवे मिला। इसका मतलब ये वीडियो है तो इंपॉर्टेंट है ना, सारे क्वेश्चन हमने कवर किए, कुछ भी आपके पास बचे नहीं है। अरे क्लियर है भैया, एक बार जरा देखो और स्क्रीनशॉट इसकी पे आप ले लेना टेलीग्राम ग्रुप पे। चले अगले क्वेश्चन पे, आज जरा अगले क्वेश्चन पे देखते हैं क्या कहता है। अब जो लोग भारतीय मूल के थे, है ना, इनके पास तो नागरिकता थी भारतीय। अब जो लोग भारतीय मूल के थे उसमें कौन कौन से हैं, तो अगर हम बात करेंगे मेडिसिन के मामले में तो Hargobind Khorana is the right answer. अभी क्वेश्चन बिल्कुल सही आंसर, क्या बात सभी को समझ में आ रहा। वी एस नायपाल हो गए लिटरेचर के मामले में, वेंकटन रामकृष्णन हो गए आपका केमिस्ट्री के मामले में, सुब्रह्मण्यम चंद्रशेखर हो गए आपका फिजिक्स के मामले में, अभिजीत बनर्जी हो गए आपके इकोनॉमिक्स के मामले में। जरा एक बार देखो सबके सब और बताओ भाई समझ में आया कि नहीं आया, बताओ। अरे आया कि नहीं आया समझ में, क्या कोई परेशानी है, क्या कोई दिक्कत है? नहीं, सब समझ में आ गया, बिल्कुल आपको समझ में आ गया। अरे ये कह रहे हैं बनर्जी हैं तो इनको बनर्जी कर दो, क्या करना भाई, है ना, डबल आई लगा दो। क्लियर, कोई परेशानी कोई दिक्कत बोलो भैया। ठीक है, ये बताओ 2019 वाले भी तो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, पूछे जा सकते हैं ना, तो देखो हमने इसमें दे रखा है, आपको जब पीडीएफ मिलेगी तो आप याद कर लीजिएगा। 2019 में, जैसे 2019 में फिजिक्स में किसको किसको मिला था, केमिस्ट्री में किसको किसको मिला था, इकोनॉमिक्स में किसको किसको मिला था, मेडिसिन में किसको मिला मिला था, हमने सब दे दिया भाई ताकि कोई भी क्वेश्चन ना छूटे, ये बात याद रखना। साहित्य में यानी लिटरेचर में किसको किसको मिला था, शांति में कब मिला था 2019 वाला, इथोपिया के प्रधानमंत्री साहब थे उनको मिला था, ठीक।